विकी कोशल स्टार और फिल्म साम बहादूर साल की उन चुनिंदा फिल्मों में से एक है जिसका फैन्स बेस अबरी से इंतिजार कर रहे हैं आर्मी ओफिसर के रूप में हमने पहले भी विकी को पड़े पर दर्शकों के बीच नेश भक्ती जोगाते हुए देखा है एक बाई फिर वो अपने उमदा एक्टिंग स्किल्स के साथ हिंदी सिनिमा में चाप छोड़ने के लिए पूरी तरह से तयार है साम बहादूर के ट्रेलर के बाद नया गाना जुआरी कर दिया गया है जो पक्का आपका दिल जूईत लेगा रुकना नहीं जूखना नहीं ये बोल है साम बहादूर के नए गाने बढ़ते चलो के सोमवार को मेकल्स ने देश भक्ती से भरा साम बहादूर का नया गाना रिलीज कर दिया है जिसके एक एक बोल आपके दिल को चूने के लिए काफी है ये गाना सैनी को और देश भासियों के दिल में जून भरने वाला है सेम बहादूर का गाना बढ़ते चलो को बनाने में म्यूजिक इंडस्ट्री के कई दिगजों का हाथ है जिन्होंने सदा बहार गानों का निर्मान किया है गाने को दिगगत सिंगर शंकर महादेवन, विशाल ददलानी और दिव्यक कुमार ने अपनी आवाज दी है म्यूजिक शंकर एहसान लॉय ने दिया है जबकि इसके लिरिक्स लेजंड गुलजार ने लिखे है फैन्स को ये गाना बहुत पसंदा रहा है लोग का कहना है कि इस गाने में उनके रॉंक्ते खड़े कर दिये है कुछ लोगों ने इस गाने को मास्टर पीस भी बताया है मेगना गुलजार के निर्देशन में बनी सैम बहादूर फील्ड मार्शुल साम पैच सैम माने कौश पर आधारित फिल्म है विकी कौशल सैम का किरदार नबहा रहे हैं वहिसान अमल होत्रौन की पत्णी सीलू बनी है विकी कौशल के अलावा फातिमा शन्स सेक इंदरा का निधी का किरदार ने बहादी नजर आ रही है इनके किरदार ने दरशुका कध्यान अपनी और खीच है मूवी 1 दिसंबर 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी